श्री राधे राधे। भक्तों, जो महान सिद्ध पुरुष होते हैं, चाहे वो पुरुष रूप में हो चाहे माता के रूप में हो, वो भगवान के पार्षद स्वरूप होते हैं और उनका जीवन अनुयायियों के कल्याण के लिए होता है, साधकों के कल्याण के लिए। अपना कल्याण तो पहले ही कर चुके होते हैं, साधकों के कल्याण के लिए आचरण करते हैं। किशोरी माता भी इसी प्रकार की थी। अन्य भक्त लोग जो हैं अभी साधना में जो चल रहे हैं, साधक हैं, उनको क्या करना है इसका ज्ञान भी कराती थी और करके भी दिखाती थी। जैसे तीर्थ यात्रा की बात आप सुन रहे थे, द्वारकापुरी की तीर्थ यात्रा आप श्रवण कर रहे थे। किशोरी माता मंगला आरती का दर्शन, परिक्रमा ये सब करते हुए गोमती नाम की जो, आप गोमती नदी मत समझना, गोमती नदी वहाँ मानते हैं लेकिन खाड़ी जैसी है वो। तो गोमती में स्नान करके नौका द्वारा उनके दूसरे किनारे पधारी। वहाँ भगवान श्री रामचंद्र जी के बाण से प्रकट पांच कूप हैं जिनका जल उत्तरोत्तर मीठा है। पास में एक मंदिर है जहाँ से चीरहरण के समय द्रौपदी के पुकारने पर दुर्योधन की सभा में भगवान को दौड़ करके वस्त्रावतार धारण करके प्रकट होना पड़ा था। तो महाराज, जहाँ से प्रभु दौड़ करके गए थे, अंतर्धान हुए थे और वहाँ प्रकट हुए थे, वो स्थान है, वो वो मंदिर बना हुआ उस स्थान पर। तो इन सभी स्थानों का दर्शन करके प्रसाद सेवन करके सायं पाँच बजे सब भक्तों सहित किशोरी जी ने द्वारकापुरी की परिक्रमा प्रारंभ की। पुरी से बाहर श्री रुक्मिणी मंदिर का दर्शन करने पर विदित हुआ कि एक समय भगवान श्री कृष्ण ने दुर्वासा जी को अपने महल में भोजन के लिए आमंत्रित किया था। दुर्वासा जी ने कहा, मैं रथ से चलूंगा, परंतु उसमें आप और रुक्मिणी जी घोड़े की जगह जुत कर चलेंगे। अब आप सोचो, कोई एक साधारण राजा होता तो भी वो मना कर देता ऐसा करने के लिए, और ये तो द्वारकाधीश अनंत ब्रह्मांड के मालिक, लेकिन इन्होंने स्वीकार कर लिया भगवान द्वारकाधीश ने। और रुक्मिणी जी एक कोस शेष रहने पर प्यास सहन नहीं कर सकी। तब भगवान ने अपने नख से गंगा जी प्रकट करके बिना दुर्वासा जी से पूछे उन्हें जल पिला दिया।
महाराज दुर्वासा जी भी अद्भुत संत थे। रुष्ट होकर के उन्होंने रुक्मिणी जी के लिए सदा उसी एकांत निर्जन स्थान पर रहने का नियम बना दिया। भगवान ने उन्हें सहर्ष स्वीकार कर लिया और निमंत्रण पूरा किया और वहीं रुक्मिणी जी के लिए यथेष्ट व्यवस्था प्रभु ने कर दी। दुर्वासा जी को वो भी सहन नहीं हुआ और महाराज फिर उन्होंने श्राप दे दिया, ये बारह कोस का स्थान निर्जन, शुष्क और खारे जल वाला हो जाए। तब से उस स्थान की वही दुर्दशा हो गई। और वहां से भक्तों सहित स्वामी ज्ञानानंद जी महाराज ने कीर्तन का आनंद बरसाते हुए किशोरी जी को वापस ला करके द्वारकाधीश के मंदिर में आकर आरती का दर्शन किया सब लोगों ने और धर्मशाला पहुंची माता। और कुछ ही क्षणों में किशोरी जी के लिए द्वारकाधीश जी के मंदिर से भोग लगा हुआ थाल वहां पुजारी जी लेकर के आ गए। पहले सभी भक्तों में वितरित करा के किशोरी जी ने प्रेम विभोर हो उस प्रसाद का सेवन किया। रात में प्रार्थना धर्मशाला में हुई तथा किशोरी जी ने मानव जीवन विकास पर विशेष प्रकाश डालने की कृपा की। और उसके बाद किशोरी जी स्नान से निवृत्त होकर के द्वारकाधीश मंदिर की 108 परिक्रमा पूरी करके वापस धर्मशाला पधारी। द्वारकावासियों की प्रार्थना से द्रवित हो उन्होंने तीन से चार बजे तक श्री कृष्ण गुप्त लीलाएं सुनाने की कृपा की, जो सामान्यतः कोई नहीं जानता। ऐसी गुप्त लीलाएं माता को दिखलाई पड़ती थी, वो सुनाया। स्वयं विश्व कल्याणार्थ प्रार्थना धर्मशाला में हुई। विश्व कल्याण की प्रार्थना गुरुदेव भगवान कार्तिकेय जी ने चलाई थी, उसका अब भी पालन करती थी माता। पुनः बारह बजे भगवान का गुणगान होता रहा। अंत में द्वारका के संकीर्तन मंडल ने मुक्त कंठ से किशोरी जी का अभिनंदन करके यथोचित सत्कार न कर पाने की त्रुटि हेतु क्षमा याचना पूर्वक पुनः द्वारावती पधारने के लिए सभी ने प्रार्थना निवेदन की। रात्रि में साक्षी गोपाल मंदिर के वयोवृद्ध पुजारी जी को जगाकर भगवान ने चांदी के थाल में प्रसाद देकर कहा, अमुक धर्मशाला में गुप्तार घाट वाली जो बाई जी आई हैं, उन्हें ये प्रसाद तथा शंख चक्र एवं हमारा प्रसादी छाप और चरण प्रसादी पेड़ा दे आओ। महाराज श्री गोपाल जी के आदेशानुसार श्री पुजारी जी ने धर्मशाला का गेट खुलवा करके किशोरी जी को सभी वस्तुएं भेंट की। ये देख किशोरी जी श्याम सुंदर की कृपा का अनुभव कर गदगद हो गई। और महाराज, और लोगों को ये बात उस समय नहीं पता चली। और माता ने भी कहा कि कृपा हमारे ऊपर विशेष हुई, हम उनका प्रसाद जरूर लेंगे, हमारे प्रभु हैं वो। और किशोरी जी द्वारकाधीश जी का दर्शन करके थोड़ा सा दुखी सी होकर के चली, ससुराल से विदा होकर। सखियों ने रो रो कर उन्हें विदा करते हुए कहा, आपको द्वारकाधीश जी पुनः शीघ्र बुलाएंगे। किशोरी जी सबको स्नेहपूर्ण दृष्टि से कृतार्थ करती हुई साथ ही भक्तों सहित ग्यारह बजे की ट्रेन द्वारा प्रस्थित हो बहुत दूर तक द्वारकापुरी और द्वारकाधीश मंदिर शिखर का दर्शन करती रही। आप लोग जब जाओगे कब दर्शन करने गए होगे जो आप लोग, तो बहुत दूर से महाराज वहाँ पहुँचने के बहुत पहले से ही मंदिर का दर्शन, ध्वज का दर्शन होता रहता। तो बहुत प्राचीन मंदिर है, बहुत प्राचीन। कितने कोसों तक श्वेत रंग का मैदान क्षीर सागर जैसा प्रतीत हो रहा था। पूछने पर ज्ञात हुआ कि समुद्र का जल जो मैदान में जमा हो जाता है, सूखने पर वही श्वेत रंग का नमक और वही चमकता रहता है नमक, तो ऐसा दिखता है। लगभग दो बजे किशोरी जी भक्तों सहित भाटिया स्टेशन उतरकर हर सिद्धि देवी तथा एक द्वारका वहाँ भी है, मूल द्वारका बोलते हैं, वहाँ दर्शन करते हुए नौ बजे रात में श्री सुदामापुरी पहुँचे। और किशोरी जी सहित सभी भक्तों ने सागर स्नान करके महात्मा गांधी जी की जन्मभूमि तथा श्री सुदामा मंदिर का दर्शन करके ढाई बजे की बस द्वारा साढ़े पाँच बजे जूनागढ़ पहुंचकर सांवलिया धर्मशाला में निवास किया। भक्तों, जूनागढ़ वही महान पवित्र स्थल है जहाँ पर नरसिंह मेहता जी रहते थे। बहुत उच्च कोट के सच्चे प्रभु के प्रेमी भक्त संत थे। किशोरी जी की आज्ञा से विश्व कल्याण की प्रार्थना नरसिंह जी के चौतरे पर ही की गई। नरसिंह मेहता जी के मंदिर में प्रातः सवा नौ बजे से बारह घंटे का अखंड नाम संकीर्तन करके फिर प्रार्थनाएं हुई।
और माता ने वहाँ गीता जी के बारहवें अध्याय का पाठ किया और साथ में सब भक्तों ने किया पाठ। सायं समय वहाँ के सुप्रसिद्ध शक्कर बाग का अवलोकन किया गया। फिर बस द्वारा पाँच बजे धर्मशाला से प्रस्थित हो किशोरी जी दामोदर कुंड में स्नान करती हुई भवनासा नामक स्थान पर पधारी। हनुमान जी को प्रणाम करके वहाँ से प्रातः छह बजे गिरनार पर्वत की चढ़ाई प्रारंभ की। बीच में श्री सीताराम मंदिर, श्री भरथरी व गोपीचंद गुफा, जैन मंदिर, राजुल गुफा, गोमुखी, कमंडल कुंड, काली जी एवं अम्बा मंदिर, गोरखनाथ धुनी, दत्तात्रेय चरण, इन मंदिरों का दर्शन किया। और फिर दत्तात्रेय धोनी वो उनकी चरण पादुकाओं का माता ने बड़े भाव से दर्शन किया, प्रणाम किया। पीने के लिए वहाँ गिलास पानी में मिलना सुलभ नहीं है। वहाँ दत्तात्रेय भगवान की प्रेरणा से चरण पादुका नीचे स्थान के महंत जी ने आग्रहपूर्वक मंडली सहित किशोरी जी को बांस के अचार के सहित टिक्कर प्रसाद का भोजन पूर्ण रूप से करा के अपने स्थान से तब वापस होने दिया। महंत जी ने समझ लिया कि कोई बहुत सिद्ध माता है, तो खूब सेवा करने का सौभाग्य प्राप्त किया उन्होंने। और लौटते समय जटाशंकरी धर्मशाला में निशा विश्राम हुआ। और उसके बाद किशोरी जी की अध्यक्षता में श्री रामानंदाचार्य चरण पादुका, जो गिरनार पर्वत के ऊपर है भक्तों, और पत्थर चट्टी, श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर, श्री सीता वन का दर्शन करके भरत वन और भरत कुंड में स्नान से निवृत्त हो प्रसाद सेवन पूर्वक भक्तों ने श्री रामायण जी के श्री राम भरत मिलाप प्रसंग का सब प्रेम पाठ वहाँ किया। और फिर किशोरी जी सब भक्तों सहित श्री हनुमान धारा में आचमन किया और हनुमंत लाल जी का दर्शन किया, सीतावन का दर्शन किया। भक्तों, चित्रकूट में जो हनुमान धारा ना वो अलग है और यहाँ गिरनार जी पर हनुमान धारा अलग है, ये गुजरात में है। तो सायं पाँच बजे वहाँ से प्रस्थित हो सात बजे भवनासा वापस आई और हनुमान जी रेवती कुंड और मुचकुंद गुफा का दर्शन करके वहाँ से बस द्वारा आठ बजे वापस जूनागढ़ धर्मशाला पधारी। गिरनार पर्वत की चढ़ाई में महाराज नौ हजार नौ सौ निन्यानवे सीढ़ियाँ पार करनी पड़ती हैं।
यात्रा इसलिए कठिन है, बुजुर्ग आदमी तो नहीं चढ़ सकते हैं और लोग चढ़ जाते हैं। श्री दत्तात्रेय धुनी व भरत वन में उन दिनों में अभ्यागत संतों और उपस्थित लोगों की सेवा होती थी। और शाम को किशोरी जी ने स्वामी नारायण जी के परम रम्य स्वर्ण मंदिर का दर्शन किया। इस यात्रा में अभी तक इसकी क्षमता का कोई अन्य मंदिर दृष्टिगोचर नहीं हुआ था। इस मंदिर में श्री शिव पार्वती, राधा कृष्ण, श्री द्वारकानाथ, श्री हनुमान जी, श्री गणेश जी का श्रृंगार युक्त अद्भुत सुंदर दर्शन था। और संध्या आरती में इस पंथ के सभी संतों और मंदिरों में प्रवेश होता है। उस समय कोई भी महिला उनके सामने नहीं आ सकती है, ऐसा कुछ नियम है। प्रार्थना उसी मंदिर में संपन्न की गई। और किशोरी जी इंद्रेश्वर महादेव जी का दर्शन करने पधारी। ये बस्ती से लगभग चार मील दूर जंगल में था। ये महादेव जी वही हैं जिनकी श्री नरसिंह मेहता जी ने सात दिनों तक उपवास पूर्वक शरण की ली थी महाराज। उनके चरित्र में सुना चुका हूँ। और इसी शिवलिंग से प्रकट होकर श्री भोलेनाथ जी ने उन्हें अभीष्ट वरदान देकर भगवान श्री कृष्ण चंद्र के महारास में प्रवेश कराया था वृंदावन लाकर। बीच से प्रकट होने के कारण उस लिंग के तीन खंड हो गए थे, वे अभी तक दिखाई देते हैं तीन खंड में। सुना जाता है कि अश्वत्थामा जी दो ढाई बजे रात में भगवान इंद्रेश्वर महादेव जी का दर्शन करने पधारते हैं। और भक्तों, भवनासा के आसपास शिवरात्रि के दिन मीलों तक चंदन वर्षा के चिन्ह दिखाई देते हैं। ऐसी अद्भुत वहाँ लीला है। और भक्तों, भाग्यशाली जो भक्त लोग थे माता जी के साथ, किशोरी माता के साथ, वो लोग माता जी के साथ साथ जूनागढ़ की त्रिवेणी गंगा में स्नान करके नित्य कृत्य संपन्न किया। संध्या समय धर्मशाला के वयोवृद्ध साधु भगवंत सेवी सेठ श्री प्रभुदास जी के भाव से आकृष्ट होकर किशोरी माता विश्व कल्याण प्रार्थना के लिए उनके मकान में पधारी।
और श्री प्रभुदास जी ने सभी भक्तों सहित किशोरी जी को अपनी कारों द्वारा मृगे कुंड, भवनासा, गुप्तेश्वर महादेव, मुचकुंद गुफा आज का दर्शन करा के आग्रहपूर्वक अपनी कोठी पर सब प्रेम प्रसाद पवाया। कुछ देर विश्राम करने के पश्चात किशोरी जी ने उपस्थित जनता को विश्वहित संपादन के लिए सुंदर उपदेशों द्वारा बहुत कृपा की। और सायं चार बजे जूनागढ़ से ट्रेन द्वारा चलकर नौ बजे रात में वेरावल पहुंचकर किशोरी माता ने श्री राम निवास धर्मशाला में निवास किया। और भक्तों, फिर किशोरी माता ने प्रातः पाटन, जिसको प्रभास क्षेत्र शास्त्रों में बताया गया पुराणों में, वहां पहुंच कर के सोमनाथ महादेव जी का दर्शन किया। वहां महमूद गजनी के तोड़े हुए प्राचीन मंदिर की समुद्र तरंगों से सुशोभित भूमि पर ही मंदिर तैयार हो रहा था। उस समय माता गई थी जब तैयार हो रहा था मंदिर। और जहाँ तक मेरी जानकारी भक्तों, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, जो उप प्रधानमंत्री थे, उन्होंने बनवाया था। और वहाँ से भक्तों ने किशोरी जी के साथ श्री कपिला सरस्वती हिरण्या त्रिवेणी के संगम पर स्नान करके श्री राम मनकेश्वर महादेव और महाराज देहोत्सर्ग घाट महाप्रभु जी की बैठक पर होकर लक्ष्मी नारायण मंदिर में कुछ घंटे विश्राम करके और फिर नित्य नियम पश्चात प्रसाद सेवन किया। फिर मंडली सहित शेष रूप श्री बलदाऊ जी, श्री सूर्य नारायण जी आज मंदिरों का दर्शन करती हुई दैत्य सूदन भगवान श्री कृष्ण जी के मंदिर पधारी। सायं समय पुराने गौरी सोमनाथ जी के मंदिर में किशोरी जी भक्तों सहित विश्व कल्याण प्रार्थना और गौरी सोमनाथ जी का विधि पूर्वक पूजन ये करके फिर धर्मशाला वापस आई। और उसके बाद भालकेश्वर भगवान श्री कृष्ण जी के दर्शन किए। उस समय वहाँ मंदिर नहीं था, अब तो मंदिर बन गया है। भगवान के चरण कमल में व्याध ने बाण मारा था, वही जगह है भक्तों, बालकेश्वर।
और वेरावल से दो बजे दिन की ट्रेन द्वारा भक्तों सहित चलकर माता फिर अगले दिन प्रातः अहमदाबाद छः बजे पहुंची। साबरमती गंगा में स्नान किए। भक्तों संत लोग उस समय कम से कम, अब आज का तो उतना नहीं है, पहले तो कहीं भी जाते थे तो नदी में या सरोवर में ही नहाते थे। तो माता किशोरी जी भी यही करती थी। साबरमती गंगा जो हैं वहाँ अहमदाबाद में, भक्तों सहित वहीं गई, सबने स्नान वहीं किया। फिर लक्ष्मी जी, गीता मंदिर, जगदीश मंदिर आदि का दर्शन करते भक्तों सहित फिर नडियाद पहुंची। रात में श्री दिवाली बहन के मकान पर प्रार्थना, कीर्तन और सत्संग का लाभ प्रदान किया। इसके बाद किशोरी जी भक्तों सहित साढ़े तीन बजे की बस द्वारा चार बजे संध्या समय डाकोर जी पहुंच गई। डाकोर जी का चरित्र मैं आपको सुना चुका हूँ, जहाँ रणछोड़ भगवान हैं, उनका दर्शन किया। बुढ़ाना भक्त की चरितावली आप निकालेंगे तो वो आपको मिल जाएगा। ठाकुर जी की, ठाकुर जी की कथा रणछोड़ भगवान की। तो मंदिर के पीछे बैठ करके जब रणछोड़ राय का वर्णन कर रही थी माता, उसी समय एकदम पुजारी जी ने आकर के गोटा लगी हुई लाल चुनरी उड़ाई और सवा सेर का लड्डू जो नित्य प्रतिशयन के समय भगवान के सिरहाने रखा जाता है, माता की गोद में रख दिया सवा सेर का लड्डू। और श्री किशोरी जी चौंक गई कि सवा सेर का वजनदार लड्डू गोद में रख दिया। पुजारी ने कहा, चुनरी उड़ाने में, चुनरी उड़ाने में मुझे प्रभु की आज्ञा है, इसलिए इसको आप ओढ़ने में सकुचाइए, शर्माइए नहीं, ये भगवान ने भिजवाया आपके लिए, इसको ओढ़ करके यहाँ रहिएगा, आपके श्याम सुंदर की ऐसी आज्ञा है। उन्होंने आपके लिए मेरे द्वारा ये आज्ञा भेजी है कि जब तक आप यहाँ रहेंगे डाकोर में, तब तक ये चुनरी ओढ़े रखिए। रात्रि में भोग लगा हुआ मलाई, केसर और मेवा मिश्रित एक गिलास दूध भी ला करके पिलाया। किशोरी जी ने कहा, आपने हमें ये सब क्यों ला करके दिया? पुजारी ने कहा, हम तो भगवान श्याम सुंदर की आज्ञा से ये सब लाए हैं, अपने मन से नहीं लाए हैं। और सुनकर के किशोरी जी प्रेम विभोर हो गई। महाराज पुजारी जी बहुत भक्त थे, तभी तो प्रभु की आज्ञा उनको मिलती थी।
जब वो माता उठी तो वहाँ के पुजारियों ने, उनकी माता बहनों ने अपने अपने जो उनके घर थे, आठ दस घर थे, उन सब में ले ले जा करके उनको खिला पिला के किशोरी जी का स्वागत किया। पुजारियों के परिवार के दस घर थे, सब में वो लोग ले गए। इस अद्भुत लीला को देखकर किशोरी जी थोड़ा सकुचा भी रही थी कि हमको क्यों इतना ये लोग खिला रहे हैं। लेकिन सबने कहा कि हम आपका दर्शन पार कर अपने जीवन को सफल समझ रहे हैं, क्योंकि भगवान आपका स्वागत करना चाहते हैं। खुद बोल करके स्वागत उन्होंने कराया आपका। छोटे बड़े हनुमान जी के दर्शन करके भक्तों सहित किशोरी जी ने धर्मशाला में जाके विश्राम किया। और भक्तों श्री गोमती जी में स्नान करके मंदिर में पधारने पर किशोरी जी को पुजारियों ने भीतर बुला करके रणछोड़ भगवान के स्नान, श्रृंगार एवं सभी आरतियों के दर्शन कराए। तब वो प्रेम मग्न होकर के सभी भक्तों सहित श्री लक्ष्मी जी, राधा जी, सपत्नी श्री बुढ़ाना भक्त, बुढ़ाना भक्त का चरित्र मैं सुना चुका हूँ भक्तों, बड़ा ही प्रेम भरा चरित्र है, जिनके लिए भगवान द्वारका छोड़ करके डाकोर आ गए थे। बड़ा सरस चरित्र, बैलगाड़ी में ले आया था भक्त। तो और महाराज तराजू पर भगवान को तौल दिया था। और वो बात ये हुई कि अब मैं चरित्र दोबारा तो नहीं सुनाऊंगा, लेकिन एक लीला से ही प्रभु ने जो आए हुए थे पंडा लोग ना, उनको सोना देना था प्रभु के भोजन के बराबर, तो ऐसी लीला ठाकुर जी ने की थी। केवल एक नथ के बराबर वजन ठाकुर जी का हो गया था, वही दे दिया था बस। ऐसी विचित्र लीला की थी, क्योंकि गरीब के पास इतना सोना नहीं था तो भगवान हल्के हो गए थे। और किशोरी जी का खूब स्वागत सत्कार हुआ वहाँ। और भक्तों, किशोरी जी का प्रवचन डाकोर के मंदिर में हुआ। भगवान की इच्छा हुई कि किशोरी माता स्वयं अपने अंदर में प्रकट लीलाओं का जो दर्शन करती है उसको सुनाए यहाँ भक्तों को।
और महाराज ध्यान में उनको उनके गुरुदेव दिखलाई पड़ते थे, तो उनसे भी पूछ लिया करती थी। और गुरुदेव की आज्ञा मिलते ही, और भगवान की भी आज्ञा थी, तो उन्होंने डाकोर में रणछोड़ भगवान के मंदिर में बहुत भाव भरे चरित्र सुनाए। और इसके बाद फिर गीता का पाठ किशोरी जी ने शाम पाँच बजे और और जो मंदिर है वहाँ पर जाकर के दर्शन किया। सीताराम मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर, वारलेश्वर महादेव आदि जो वहाँ के मंदिर हैं डाकोर जी के, वहाँ के भक्तों ने प्रार्थना किया कि माता वहाँ कृपा करके पधारिए। तो भक्तों के भाव को देखकर कई जगह प्रवचन हुआ माता का। और फिर डालमिया जी ने भक्तों सहित किशोरी जी माता को बम्बई के प्रमुख hanging garden, Kamla Nehru park, Babulnath Mahadev आज का दर्शन कराया। उस मंदिर में विराट स्वरूप श्री पार्वती जी आदि के अनेकों भव्य श्री विग्रह थे। माता के हाथ से सबको माला पहनवाया। माता भक्तों के भाव को देख करके उनकी श्रद्धा बढ़े इसलिए ये स्वीकार कर लेती थी। माधव बाग में श्री लक्ष्मी लक्ष्मी नारायण जी का दर्शन कराया गया। वहाँ से एक प्रेमी भक्ता किशोरी जी को कुछ देर के लिए अपने स्थान पर ले गई। वहाँ उसने अपने भावानुसार किशोरी माता को खूब सत्कार किया, भजन कीर्तन सुनाकर प्रसन्न किया। वापस आने पर किशोरी जी को बम्बई में जहाँ जहाँ भक्त लोग ले गए थे, फिर उसके बाद इंडिया गेट पर ले जाया गया और वायु रंजन करके वहाँ से वापस प्रहलाद भवन पधार करके शाम तीन से पाँच बजे तक किशोरी जी ने माताओं के लिए कुछ हितकर उपदेश श्रवण कराने की कृपा की और जिससे भक्त मंडल बहुत प्रभावित हुआ। वहाँ संध्या समय प्रार्थना के पश्चात शब्द प्रसारण यंत्र द्वारा, हाँ इसको लाउड स्पीकर समझिए आप, किशोरी जी ने समुपस्थित जनता समुदाय को अपना वचनामृत पान कराने की कृपा की। उस जमाने में हर जगह नहीं सुविधा होती थी, लेकिन वहाँ तो बढ़िया सुविधा थी। तो भक्तों, माता इस तरह से भक्तों के ऊपर कृपा कर रही हैं, वो आप आगे और श्रवण करेंगे। आज माता को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।